केंद्र ने 80 FDC दवाओं पर लगाया बैन, पाँच महीने में 405 दवाएं प्रतिबंधित। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने गुरुवार को 80 FDC फिक्स डोज कॉम्बिनेशन दवाओं पर तत्काल प्रभाव से पाबंदी लगा दी है। इससे पहले सरकार ने सितंबर 2018 में 325 FDC दवाओं पर प्रतिबंध लगाया था। अधिकारियों से मिली जानकारी के मुताबिक इसमें एंटीबायोटिक्स, पेन किलर, फंगल तथा जीवाणु संक्रमण, उच्च रक्तचाप तथा बेचैनी के इलाज में ली जाने वाली दवाएं शामिल हैं। सरकार ने इस मामले से संबंधित एक अधिसूचना जारी किया है। इस अधिसूचना के मुताबिक ये पाबंदी 11 जनवरी से लागू हो गई है। सरकार द्वारा अब प्रतिबंधित FDC फिक्स डोज कॉम्बिनेशन या निश्चित खुराक संयोजन दवाओं की संख्या 405 हो गई है। गौर हो कि पिछले साल सितंबर में स्वास्थ्य मंत्रालय ने 325 दवाओं के उत्पादन, बिक्री या वितरण पर बैन लगा दिया था। दरअसल फिक्स डोज कॉम्बिनेशन दवाओं में दो या फिर इससे अधिक दवाओं की खुराक एक निश्चित अनुपात में शामिल होती हैं। वहीं केंद्र सरकार के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा FDC पर पाबंदी लगाने का ये पहला मामला नहीं है। इससे पहले भी सरकार कई बार बड़ी संख्या में FDC पर पाबंदी लगा चुकी है। मंत्रालय ने बीते सितंबर में 325 पर पाबंदी लगाने के साथ साथ कुछ शर्तों को लगाते हुए छह FDC के उत्पादन, बिक्री अथवा वितरण को भी प्रतिबंधित कर दिया था। सरकार द्वारा इतनी बड़ी संख्या में दवाओं की पाबंदी साल 2016 के बाद पहली बार की गई। वहीं हम आपको बता दें 2016 में केंद्र की मोदी सरकार ने 344 FDC को बैन कर दिया था। मंत्रालय ने औषधि और प्रसाधन सामग्री अधिनियम 1940 की धारा 26 के तहत मानव उपयोग के उद्देश्य से 344 FDC के उत्पादन, बिक्री और वितरण पर बैन लगा दिया था। यही नहीं, सरकार ने इसी दौरान समान प्रावधानों के तहत पांच अन्य बिक्री या फिर वितरण पर प्रतिबंध लगा दिया था। वहीं हम आपको बता दें, बोर्ड ने अपने रिपोर्ट में जिन दवाओं पर पाबंदी लगाया था उनकी चिकित्सीय औचित्य पर सवाल खड़े किए गए थे और कहा गया था कि इनकी कोई जरूरत नहीं है। साथ ही साथ बोर्ड ने कहा था कि अगर FDC दवाओं का प्रयोग किया गया तो इससे लोगों के सेहत को खतरा हो सकता है। इसी के साथ बोर्ड ने औषधि और प्रसाधन सामग्री अधिनियम 1940 की धारा 26 के तहत लोगों के हित में इन FDC दवाओं के उत्पादन, बिक्री अथवा वितरण पर प्रतिबंध की सिफारिश की थी।